रोपड़, रोपड़ जो प्रमुख स्थल है इसकी खोजकर्ता हैं यज्ञ, Yajnadatta Sharma, Yajnadatta Sharma. Hello friends, welcome to Vikas Learn. तो आज इस वीडियो में हम सिंधु सभ्यता के प्रमुख स्थल एवं खोजकर्ता के बारे में जानेंगे, जो एग्जाम में, हर एग्जाम में हर बार पूछा जाता है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। प्रमुख स्थल हड़प्पा। हड़प्पा की खोज किसने की थी? दयाराम साहनी ने। जो हड़प्पा सभ्यता है, हड़प्पा सभ्यता की खोज दयाराम साहनी ने किया था। ठीक है, कब किया था? 1921 में। दयाराम साहनी ने 1921 में किया था। मोहनजोदड़ो, इसकी खोज कर्ता जो है राखाल दास हैं। इसकी खोजकर्ता कौन है? इसके खोजकर्ता हैं राखाल दास जी। ठीक है, और राखाल दास बनर्जी। ये कब खोजा गया था मोहनजोदड़ो? 1922 ईस्वी में। ठीक है, रोपड़, रोपड़ जो प्रमुख स्थल है इसकी खोजकर्ता हैं यज्ञ, यज्ञदत्त शर्मा, यज्ञदत्त शर्मा। और ये कब खोजा गया था? 1953 से 55 के बीच में। लोथल जो प्रमुख स्थल लोथल है, इसके खोजकर्ता थे S R, S R Rao, S R Rao. और ये कब खोजा गया था? 1954 से 55 के बीच में। प्रमुख स्थल कालीबंगा, जिसके खोजकर्ता कौन है? इसके खोजकर्ता हैं बी बी लाल। ठीक है, और ये कब खोजा गया था? 1961 से 69 के बीच में। ठीक है, रंगपुर, प्रमुख स्थल रंगपुर, और इसके खोजकर्ता हैं M S, M S Vats, M S Vats. और ये स्थल कब खोजा गया था? 1934 से 35 के बीच में। चन्हूदड़ो प्रमुख स्थल, इसके खोजकर्ता हैं एन जी, इसके जो खोजकर्ता हैं वो है N G, N G Majumdar, N G Majumdar. और ये स्थल कब खोजा गया था? 1931 में। सुरकोटदा, सुरकोटदा जो प्रमुख स्थल है इसके खोजकर्ता हैं जेपी, जेपी जोशी। इसके खोजकर्ता कौन है? जेपी जोशी। और ये स्थल कब खोजा गया था? उन्नीस सौ चौसठ में। एग्जाम में ये बहुत बार पूछा जाता है, ये सारी चीज़ें एग्जाम में हर बार पूछे जाते हैं। बनावली, जो प्रमुख स्थल बनावली है, बनावली के खोजकर्ता कौन है? इसके खोजकर्ता हैं R S R S Bisht, R S Bisht. और ये स्थल कब खोजा गया था? उन्नीस सौ चौहत्तर से सतहत्तर के बीच में। आलमगीरपुर, जो प्रमुख स्थल आलमगीरपुर है, इसके खोजकर्ता हैं यज्ञदत्त शर्मा। इसके खोजकर्ता कौन है? यज्ञदत्त शर्मा, यज्ञदत्त शर्मा। और ये स्थल कब खोजा गया था? उन्नीस सौ अट्ठावन में। उसके बाद है प्रमुख स्थल कोटदीजी। कोटदीजी के जो खोजकर्ता हैं वो कौन है? फजल। इसके खोजकर्ता हैं फजल अहमद खां, फजल अहमद खां। और ये कब खोजा गया था? ये खोजा गया था उन्नीस सौ सत्तावन से अट्ठावन के बीच में, ठीक है। प्रमुख स्थल सुतकांगेडोर, सुतकांगेडोर जो है इसके खोजकर्ता हैं R L, R L Stein, R L Stein. और यह स्थल कब खोजा गया था? ये खोजा गया था उन्नीस सौ सत्ताईस में। तो ये था सिंधु सभ्यता के प्रमुख स्थल और उसके खोजकर्ता और वो स्थल कब खोजा गया है। तो I hope कि आपको वीडियो पसंद आई है। अगर वीडियो पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि जब भी हम कोई नया वीडियो अपलोड करें तो उसकी जानकारी आपको पहले से मिल जाए।